कि कल्कत्ता से सुमित्रा जी स्वागत है आपका नमस्कर मैंम् जी नमस्कर मैं हां हकीन्स साब नमस्कर जे यह हगीन कि वह पांच शै महीने किसे माँज कर खा रही हूं अभी मेरा खतम हो गया है लेकिन मेरे बीच में काफी ठीच था, कमर में दर्द और टांग में जो आता था, नहीं आता था लेकिन अभी मैं देख रही हूँ, लास्ट मैना जब खतम हुआ है जो उन्चिया, तब से मेरे थोड़ा दरद रहता है, टांग में चांग में भी और पाओं में मेरे दर्द रहता है, वी-वी, तो मैं क्या करूँ हूँ पिसके हूँ अच्छे देखी, कभी-कभी ये दर्द होगा आपको, जब भी आप वजन उठाएंगे, वेस्टन टालेट यूज नहीं करेंगे, तब आपको बार-बार ये हो सकता है, अगर इस्तफाकन हो जाए तो दर्द की दवा ले लेना, और अगर ये मस्तकिल हो तो गौनसिया इला वेट जादा है, तो बार-बार आपको परिशानी होगी, तो वेट कम करने की भी आप दवा ले सकते हैं, और जिंदगी में कई बार ये आपको परिशान करेगा, आपका इसका तजर्बा हो गया, जब भी जरुरत हो आप इसे दुबारा इस्तमाल कर सकते हैं. मुरादाबाद से हैं परवीन कपूर जी, स्वागत है आपका. सवाल कर लिजे सर. उम्र कितनी है? हर एक आदमी को डिप्रेशन है आजकल, कभी सोचता हूं मुझे भी अकसर डिप्रेशन हो जाता है, जैसे दुनिया के हालात होते हैं, जैसे घर के हालात होते हैं, डिप्रेशन का आनाते हैं, जो भी आदमी जिम्मदार है, वो सोचता जादा है, और उस सोच से निकल कर आन रह जाते हैं और भगवान पर भरोसा करें कोई भी परिशानी आए तो उसमें कोशिश करें जितनी भी आप कर सकते हैं बाकी सब भगवान पछोड़ दें अगर उसमें काम्यावी नहीं मिली तो उसमें भी इत्मिलान रखें कि भगवान की तरह से आपके लिए यही बेहतर है और एक चम्मच धनिये का पौडर रोजाना दो बार खाए धनिया तो आप जानते हैं धनिये का पौडर एक चम्मच खाकर और एक चुटकी नमक जैतुन दो गिलास पानी मिलाकर ये पानी पी लिया करें दिन में एक बार या दो बार सुबह और रात को सोते वक्त आप दोनों को फाइदा होना मुम्किन है हकीम साब जो बात इन्होंने कही कि डिप्रेशन फिर नीद नहीं आती उपर से गुसा बहुत जादा आता है तो ये तीनों चीजें ही अगर किसी भी व्यक्ति को हो गई है तो वो तो वैसे ही बिमार ही है अधिकी डिप तो सब समझदार लोग जाते हैं डिप कोई भी पागल आदमी नहीं जाता है समझदार आदमी जाता है जी और इतनी परिशानिया हैं दुनिया में समाज में घर में हर घर में कोई ना कोई परिशानी फसाद आपस में रडाई जगड़े और कोई इतनी किसम की परिशानी हैं कि आदमी गिन भी नहीं सकता हमें अपने हलात में जीना चाहिए जिससे हलात हो वैसा हो जाए और भगवान का शुक्र वाला ज़रूर हो जादतर लोग वो डिप्रेशन में जाते हैं जो भगवान का शुक्र नहीं करते हैं लेकि जिस हाल में भी भगवान रख है अगर वो हमें दो वसकी रोटी हलाल रोजी रिश्वत वाली नहीं मेहनत वाली और हक वाली हलाल वाली दे रहा है तो उसका बहुत बड़ा करम है बस ये रोटी ही सच्चाई है जिन्दगी की बाकि पढ़ेगा नहीं आदमी तो चल जाएगा और घर नहीं होगा तो फुट पाद पेस हो जाएगा और हर चीज को आप कवर कर सकते हैं अगर रोटी नहीं है तो जी नहीं सकते हैं अगर भगवान रोटी दे रहा है दोवत की इज़त से समझ लिजए उसकी बहुत बड़ी इनायत है अब आपको जो कुछ चाहिए तो जो कुछ भगवान ने दिया है उसका शुक्र करें, अगर आपने यहां से दिल से भगवान का शुक्र किया, भगवान को राजी कर लिया, तो जो चाहोगे, भगवान आपको दे सकता है, लेकिन आप किसी का दिल नहीं दुखाएं, माबाप की सेवा करें, जिसका जो हक है, उसको वह हक दें, किसी का हक ना मा गरीबों से महबबत करें और इन बातों से भगवान राजी होता है और जिसने भगवान को राजी कर लिया वो भगवान से हर चीज ले सकता है जो उसके लिए मुश्किल हो और नामुम्किन हो यह मेरा अपना तजर्बा है बलकुल अगले कॉलर है सहरनपूर से नरेश जी नरेश जी देखिए नस्का लिक वीजए और बनाईए और इस्तमाल करिए एक तो आप ऐसी चीज़े खाया करें जो हसानी से हजम हो जाए हलकी गजाएं खाएं और एक नस्का है वो बना ले जिक कत्त जो पनवाडी पान पर कत्त लगाता ना कत्त ही सा होता है वो कत्त ले सो ग्राम सुका मिलता है कत्त सफध केते हैं कत्त सफेद सो ग्राम ले ले और कत्ता सफेद 100 ग्राम और लाजवंती 100 ग्राम इस सब गोल की भूसी 100 ग्राम और गौन मौरिंगा सफेद ये नकली बहुत मिलता है असली लेना सफेद गौन मौरिंगा और धनिया 100 ग्राम इन सब को खुब बारिक पौडर बनाएं और दो ग्राम सुबा काएं दो ग्राम शाम को एक एक कब दूट से काने से पहले काएं तो बहुत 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 रहे या इनकी गोलियां बना ले इस पौडर की और काबली चने की बराबर गोलियां बना ल नाश्ते से पहले दूद के साथ दो गोली शाम को लिए तो जितना नुसका मैंने बताया है इतना नुसका अपने बनाया तो इसके खत्म होने से पहले आपको अच्छा होना मुमकिन है अगले कॉलर है यमना नगर से सुरेश पाल जी स्वागत है आपका आए जी सर मैंने अपने बहों के बारें पूछने है जी हां जी बताइए मेरी बहों को थारेर भी है जी और गतिया भी है ठीक अच्छा देखिये धनिया और अलसी अलसी को हलका सा भूलने और धनिये के साथ पौडर बना ले और एक आता है गौन सियाः काला गौन ये असली लेना नकली बहुत मिलता है गौन सियाः आधा गुराम और ये जो धनिया और अलसी का पौडर आपने बनाया है ये एक चम्मच है याद रखें ये गौनसिया असली लें और आदा ग्राम इसमें मिलाकर सुबा और शाम खाने के बाद चम्मच भरकर ये इस्तेमाल किया करें दिन में दो बार जो थायरेट की दवा वगएरा है वो भी चलती रहने हैं और हर दो महीने में पिर आप थायरेट के टेस्ट कराएं तो आपको अच्छा लगएगा डॉक्टर को भी आपके के उनका थायरेट कंट्रोल आता जाएगा जितना कंट्रोल आए आपके डॉक्टर के मच्षवरे से उनकी थायरेट की गोली को प्रोटेंसी कम करते करते उसे चुड़ाएंगे इसमें 6-7 महीने लग सकते हैं कि दोनों चीजें दोनों रोग वच्ची के ठीक हो सकते हैं आपकी बभू के यूपी से इमराना हमारे साथ जुड़ गई है स्वागत है आपका जी बताईए है आरी आपकी आवाज जी आरे हैं आपकी आवास असलांगू आलेकों असलाम गांट पर कि शुरौ को इना इस जाड़ का फेलेंगा आपको इसे आपको दशारों सीगवारा का मेलेंगी साड़ कुछा हुद कम जाताए। कितनी उमर है इम्राना आपकी 25 अच्छा बच्छा देखिए ये मरस जिसको होता है उसमें कुछते मुदाफियत यानि इम्मुनिटी की कमी होती है और अगर इसका इलाज पाच्छे महीने किया जाए तो फाइदा मुम्किन है बशरते के आप खटी चीजे और ठंडी चीजे भी छोड़ दे इलाज के दोरान तो उसका इलाज मैं बताता हूँ आप लिख लीजे अगर आपके पास कलम है और कौपी है तो आपके बड़ा काम आएगी देगे सपिस्तान एक दवा है जिसको असाल जबान में लिसोडा कहते है यनि लिसोडा सो गिराम और उनाब सो गिर सपिस्तान उनाब अलसी सो सो गिराम खरीदें उनाब की गुटली निकाल कर फैकनी पड़ेगी और इसमें 30 गिराम पीपले जो हमारे किचन के गरम मसालों में पाई जाती हैं पीपला मूल भी कहते हैं हिंदी में पीपले इसमें 30 गिराम मिलाके पाउडर बना ले अब ये खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं गरम पानी या गरम गरम चाय के साथ आप सुबह निहार मुखाएं और रात को सोते वक्त एक एक चमच इसका छोटा चाय का चमच भर के खाया करें आपको फाइदा होना मुमकिन है लेकिन 6-7 महीने लगातार लेनी होगी उखटी नमस्कार मैं बड़े दिनावाद दर्फन होए लिए मैंडम जी टोड़े जी मैं और भीर जी नमस्कार भीर जी जयहिन स्वागत है हमारी बेन का पहले तो आप भीजी रहे एकने दिन आये और बाद में हम भीजी होगी बाइद अच्छा आप खेरियस से हैं तब ये अच् अपना बाइक साल दर्फन है उनको ठीका और जिखाम काफी रहता है लेकिन ना उनको चार मीन होगे उना आवलन उसका देखे साथ में उनको फिर तोड़ा सा नम्त जैतून भी दिया भी चलो अलर्जी के साथ हो सकता है लेकिन बो कहता है मेरे को गर्मी में जादा रहता है सब्दी में ठीक हो जाता है फिर हम उसको पुछे का मतलते हैं तो नहीं कि गर्मी का मारा उसको होता हूँ जिकाम तो उसको क्या दे और एक और स्वाल है एक बच्चे की उमर है सादे चार साथ उनकी ना सकिन्टे जैसे फिलकरे जैसे होते हैं वो हो जाते हैं उनको बहुत साथ काराल Hug इकसा तो थीक हो जाते हैं कि मृप इस की तीके ची के दाने ओने हो जाते हैं चाले टाइब के, पानी के, फिल्क्रे आप बोलते हैं उसको फिल्क्रे, वो हो जाते हैं, हाफों और फेस पे ज्यादा होते हैं, एक ठीक हो जाते हैं, दूसरी जगा हो जाते हैं, दो साल होगे उनको इंग्लिश मैडिसन देते हुए, लेकिन अराम नहीं आता, साधे चार सा का बच्चा है, जी, बच्चा, साधे चार साल का है, जी, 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 ज चुटकी नमक जैतुन एक लीटर पानी में मिला दें और ये पूरा एक लीटर पानी बच्चा एक दिन में या दो दिन में पी ले बाकी जो दूद दूद पीता है वो सब पी सकता है तो एक साथ न पी तो पी एगा भी नहीं और पीना भी नहीं चाहिए ये वो साड़ा चार साल के बच्चे का है लेकिन एक चुटकी से ज़्यादा ना डाले और जब भी पानी या शर्बत माँए तो इस पानी में शर्बत बना दे इस दूद दूद पीए तो ये पानी थोड एक चुटकी मिला है एतियास से दें पूरे चौबीस घंटे में बस एक बोतल उसके पेट में जानी चाहिए तो जिस तरह भी आप इस्तमाल करें और क्या सवाल था बाइस साल का एक बच्चा है जिने जुखाम च्वीके रहती है जी उनको याद रखें कि उनको नुस्खा तो यही देना है लेकिन एक चुटकी या उस से कम गौन चिल गोज़ा मिला कर देना है तब उनको फाइदा मुम्किन है कम उसकम एक बार पूरे दिन में जैसे दो बार नुस्खा लेते हैं तो एक बार एक चुटकी गौन चिल गोज़ा एक खुराक मिला के दे और एक खुराक ऐसी दे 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 गौन चिल गोज़ा बहुत तेज होता है इसकी एकी बार दे तो बहुत जल्द उसको कंट्रोल होगा लेकिन 6-7 महीने तो लग सकते है